Algo trading के निम्नलिखित फायदे हैं। पहला, आपकी एंट्री और एग्जिट मिस नहीं होगी। दूसरा, आपके Strategy के अनुसार ऑटोमेटिक एंट्री आ जाएगी, आपके टारगेट या स्टॉप लॉस के अनुसार ट्रेड एग्जिट भी हो जाएगी। तीसरा, आप किसी Strategy का accurate back test time period के अनुसार एक सेकेंड में कर सकते हैं। चौथा, यह पेड नॉलेज है लेकिन हम आपको फ्री में दे रहे हैं, तो आप मदद के रूप में चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।
आप सभी का लोग बहुत बहुत स्वागत है। हम फिर से इस नए वीडियो में मिल चुके हैं। तो चलिए आज नए टॉपिक के साथ आए हैं। इस वीडियो का जो टॉपिक है, पहले मैं समझेंगे कि how to use cross function in Amibroker, कैसे हम लोग क्रॉस फंक्शन का यूज़ कर सकते हैं। दूसरे टॉपिक में समझेंगे कि what is your benefit, कौन कौन से इसके बेनिफिट है उसके बारे में भी जानेंगे। सो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला टॉपिक समझते हैं how to use cross function in Amibroker. तो इसके लिए हम जो अपना जो है Amibroker जो है ओपन कर लेंगे। मतलब कि हमारा जो है यहाँ पर एक जो है हमारा ब्राउज़र है उसमें समझेंगे। इसके अंदर एक जो इंफॉर्मेशन है, एक चीज़ें जो है लिखी है सिंपली समझने के लिए। तो यहाँ पर देखिए, पहला आपको यहाँ पर शॉर्ट फॉर्म में समझना है। तो यहाँ पर लिखा है क्रॉस। क्रॉस का सिंपल मीनिंग है क्रॉस ओवर चेक, मतलब कि क्रॉस ओवर चेक करने के लिए क्रॉस फंक्शन का जो है यूज़ किया जाता है इसमें। इसका जो सिंटेक्स है वो आपको इस प्रकार जो यहाँ पर दिखेगा। क्रॉस एक जो है इसमें जो पैरामीटर जो दिया है वो एरे वन और एरे टू दिया है। रिटर्न्स मतलब कि हमें जो है इसमें से जो रिटर्न क्या आती है, इसमें से क्या निकल के आती है, तो निकल के इसमें से आती है अरे। अरे मतलब कि इसमें से जो है एक जो है प्राइस निकल के आती है। फिर उसके बाद हम जो समझते हैं फंक्शन, यानी कि अरे वन और अरे टू का क्या क्या फंक्शन इसमें समझेंगे। Gives a 1 or true on the day that array 1 crosses above array 2, otherwise the result is 0। तो यहाँ पर सिंपली जो लिखा है ये जो है हमें जो है वन तब देता है, जैसे कि आप जो अगर आप जो है कोड के बारे में जानते होगे तो वन का मतलब होता है ट्रू और जो है ज़ीरो का मतलब होता है फॉल्स। ये आपको सिंपली जो पता होगी। तो वन कब देगा, यानी कि ट्रू कंडीशन कब ये देगा, जब हमारा जो ये अरे वन है वो ऊपर क्रॉस कर देगा, किसके अरे टू के ऊपर जो है क्रॉस कर देगा, तब हमारा जो है ट्रू हो जाएगा। जैसे कि समझिए कि मैं यहाँ पर जो है, मैं आपको यहाँ पर लिख के समझाता हूँ। जैसे कि मान लीजिए कि, कि जो अरे टू है वो जो है टेन है, ठीक है। फिर उसके बाद हमारा जो है ये जो अरे वन है वो मतलब कोई भी प्राइस वो चल रही थी और वो एलेवन हो गया, मतलब कि इसको जो है उसके ऊपर अचानक जो है क्रॉस कर दिया सडन, तो वहाँ पर जो है हमारा वन यानी ट्रू कंडीशन हमारा जो रहेगा कंडीशन वो ट्रू हो जाएगा।
ठीक है। तो फिर उसके बाद हमें जो ज़ीरो का मिलेगा, मतलब कि जब ये क्रॉस नहीं करेगा तो हमारा जो वैल्यू रहेगा वो सिंपली रहेगा ज़ीरो, ठीक है। To find out when array one crosses below array two use the formula cross array two और अरे वन। तो इसमें ये लिखा है कि अगर आपको जो है अरे टू को जो है क्रॉस करना है तो आप जो है अरे टू को आगे लिख सकते हो। फिर इसके बाद जो है इसको छोड़ देते हैं, इस अब बस आप इसको जो समझ के रखिए, आपको एक ही चीज़ समझना है, बाकी सब चीज़ अपने समझ आ जाएगी। चलिए इसका जो एग्जांपल देख लेते हैं। तो यहाँ पर जो एग्जांपल करके दिखाया है क्रॉस क्लोज, इसी एग्जांपल को जो हम जो अपने कोड में इस्तेमाल करेंगे और आपको दिखाएंगे। तो चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर मैं जो अपना जो है इसको ओपन कर लेता हूँ Amibroker को। इसमें ही मैं जो मैं आपको जो भी रहेगा कोड समझाता हूँ। तो देखिए ये जो Amibroker सॉफ्टवेयर ओपन हो गया। अगर आपके पास नहीं है तो आप ज़रूर इसको डाउनलोड कर लीजिए, फ्री में भी मिलता है, आप फ्री वाला भी यूज़ कर सकते हो। तो जैसे कि देखिए यहाँ पर जो है हमने और भी जो है यहाँ पर बात किया, जैसे डे ऑफ वीक कैसे प्लॉट करते हो वो भी आप वीडियो देख सकते हो, लेकिन पहले इसको देख लीजिए। तो हमारा एग्जाम्पल वाला यहाँ पे, तो इसमें जो है हमने जो है अगले वीडियो में यही जो है बात किया था कि कैसे हम लोग जो है Ref का यूज़ कर सकते हैं, इस वीडियो में क्रॉस का है। सो तो चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर कुछ ज़्यादा मगजमारी नहीं है, तो पहले इसको मैं हटा देता हूँ। ये जो हमने जो है यहाँ पर डे ऑफ वीक का लिया था, इस तो इसको बस रहने देते हैं, इंसर्ट क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पर हमारा बस सिंपली जो एक प्राइस का जो है कोड यहाँ पे ओके। फिर जो है उसके बाद यहाँ पर कलर सेटिंग का है, मतलब कि ये जो पूरा जो है हमारा जी एफ एक्स टेस्ट का है। तो मैं जो है यहाँ पर जो एग्जांपल इसको सिंपली कॉपी कर देता हूँ। तो ये जो जी एफ एस टेस्ट में जो इतना जो है इसमें मैं डाल देता हूँ ओके। एक बार देखते हैं, तो इसको पूरा इसको सिलेक्ट कर लेते हैं, फिर इसमें जो हम जो है ये डाल देते हैं। आ, तो ये ठीक है। तो अब जो यहाँ पर मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, हम जो इसमें क्रॉस का यूज़ करें तो इसलिए मैं जो क्रॉस का लिख देता हूँ ओके। देखते हैं कि हमारा कोई एरर नहीं है तो इस पर क्लिक करेंगे, फिर अप्लाई पर क्लिक करते हैं। तो चलिए देख लेते हैं।
तो इसको जो हम पहले बड़ा कर लेते हैं, तो इसको इस तरह बढ़ा लेंगे, ठीक है। तो पहले कोड को जो है समझ लेते हैं। इसमें जो सिंपली क्या लिखा है कि जो हमारा क्लोज है, ओके, इसमें जो है कि ये में जो है दिया है क्लोज, यहाँ पर जो है दिया है, तो इसमें मैं सिंपल बना देता हूँ कि जैसे कि जो मेरा जो कैंडल है, ठीक है, जो मेरा जो करंट कैंडल है, जब जो है पिछले वाले ओपन को जब क्रॉस कर देगा, एग्जांपल के लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ, जैसे कि आप Ref के बारे में जानते हो पिछले वाले कोड में मैंने बात किया था। तो करंट जो क्लोज है वो अगर वो ओपन को जो है पिछले वाले कैंडल कर देगा तो हमारा ट्रू आ जाएगा, ओके। तो चलिए देखते हैं कि हमारा ट्रू किधर पे आए हैं। तो यहाँ पर देखिए शायद जो है इसके क्लोज को जो, जो क्रॉस कर दिया है, तो यहाँ पर क्लोज था तो करंट क्लोज जो है ये है, तो इसको जो यहाँ पर क्रॉस कर दिया, तो इसलिए जो है फिर देखिए यहाँ पे यहाँ पर जीरो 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 था, जीरो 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 था। जैसे ही इस कैंडल का ये ये कैंडल का जो क्लोज है यहाँ पे जैसे ही क्रॉस किया वहाँ पर वन आ गया, यानी ट्रू आ गया। फिर जीरो है, जीरो है, जीरो जीरो है। यहाँ पर देखिए इसके क्लोज को जो है ये करंट क्लोज जो है क्रॉस कर दिया तो वन आ गया। तो आप जो इस तरह से जो यूज़ कर सकते हो क्लोज क्रॉस का। तो देखिए कितना सिंपल है। तो चलिए अब फटाक से जो है इसका हम लोग बेनिफिट जान लेते हैं। What is your benefit? तो पहला बेनिफिट इसका ये है कि it is use to identify sudden cross condition. अगर आप क्रॉस फंक्शन का यूज़ कर रहे हो तो इसमें इसका आप यूज़ कर सकते हो किसी भी का किसी में भी, जैसे अचानक अचानक कोई भी चीज़ क्रॉस होगी तो इसके लिए जो यूज़ करते हैं, ठीक है। और वो तभी जो ट्रू होगा जब उसका क्रॉस होगा, बाकी समय वो ट्रू नहीं होगा, ठीक है, सब सडन क्रॉस होगा तब। सेकंड में कि it is used in strategy like flag breakout, triangle breakout, line breakout etcetera. अगर आप क्रॉस फंक्शन के बारे में जानते हो तो आप इसका जो यूज़ है इसका फ्लैग ब्रेकआउट में भी होता है, ट्रायंगल ब्रेकआउट में भी होता है, लाइन ब्रेकआउट और भी जो है बहुत सारे Strategy में जो इसका यूज़ किया जाता है। थर्ड जो है it is use in crossing of price. इसका आप जो है क्रॉसिंग, अगर कोई भी प्राइस अगर आपको लगता है कि इसको क्रॉस करे तो मेरी एंट्री आनी चाहिए, तो इसके लिए भी जो यहाँ पे यूज़ किया जाता है। फोर्थ जो है it is use in many strategy like E M A, Brahmastra strategy etcetera. इसका जो यूज़ है ये ई एम ए और ब्रह्मास्त्र Strategy में भी किया जाता है। और भी इसके और भी इसी प्रकार जो है बहुत सारे जो यूज़ है।
ठीक है, इसको आप बहुत तरीके से डायनेमिक तरीके से इसका आप यूज़ कर सकते हो अपने हिसाब से। तो ये जो है क्रॉस फंक्शन के बारे में था, जो आपको यहाँ पर बेसिक बताई थी वही मैंने यहाँ पर जो आपको बताई है। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग. इसी तरह नॉलेजेबल वीडियो पाने के लिए हमारे साथ बने रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।